Singapore देश ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। दरअसल सिंगापुर फेशियल वेरिफिकेशन से नागरिकों की पहचान करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। इस तकनीकी सुविधा के तहत किसी भी शख्स की आसानी से पहचान की जा सकती है। इससे क्राइम पर भी रोक लगेगी। सिंगापुर पहला ऐसा देश होगा जो अपने यहाँ नेशनल identity स्कीम के तहत फेशियल वेरिफिकेशन को अपनाएगा। इस सुविधा का इस्तेमाल सिंगापुर के लोग निजी और सरकारी सेवाओं को प्राप्त करने के लिए कर सकते हैं। सरकार की टेक्नोलॉजी एजेंसी का कहना है कि यह देश की डिजिटल अर्थव्यवस्था का आधार होगा। इसे बैंकिंग सेवा के साथ जोड़ दिया गया है और अब इसे पूरे देश भर में शुरू कर दिया गया है। ये सिर्फ किसी शख्स की पहचान ही नहीं करेगा, बल्कि ये ये भी निश्चित करेगा कि वो शख्स वास्तव में वहां मौजूद है या फिर नहीं। Face Recognition और फेशियल वेरिफिकेशन दोनों ही इस बात पर निर्भर करते हैं कि जिस चेहरे की स्कैनिंग की जा रही है वो डाटाबेस में पहले से मौजूद तस्वीर के साथ मैच करता है या नहीं। लेकिन दोनों में बेसिक फर्क ये है कि verification के लिए यूजर की साफ तौर पर सहमति की आवश्यकता होती है और इसके बाद ही वो किसी सेवा का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि फ़ोन खोलने या फिर स्मार्टफोन पर बैंकिंग के ऐप के लिए। जहां तक फेशियल वेरिफिकेशन की बात है तो इसका इस्तेमाल स्टेशन या किसी भी सार्वजनिक जगह पर किसी अपराधी को पहचानने में किया जाता है। वहीं अमेरिका और चीन की टेक्नोलॉजी कंपनियां फेशियल वेरिफिकेशन के धंधे में भी कूद पड़ी हैं। उदाहरण के लिए देखिए तो कई बैंकिंग ऐप verification के लिए एप्पल फेस आईडी या फिर गूगल फेस अनलॉक को सपोर्ट कर रही हैं। चीन की अलीबाबा कंपनी की स्माइल टू पे ऐप भी है। चलिए आपको बताते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे। जिस तरह से आप अपने स्मार्टफोन बैंकिंग ऐप को खोलने के लिए फेशियल रिकॉग्निशन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक उसी तरीके से फेशियल verification system काम करेगा। दूसरी ओर फेशियल रिकॉग्निशन का इस्तेमाल सार्वजनिक जगह पर अपराधी को पहचानने के लिए किया जाता है। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि दोनों स्थिति में सहमति पर ध्यान नहीं दिया जाता है। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों की अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा digital channel T V nine Bharatvarsh.
क्या आप पर भी बरपा है जालसाजी का कहर? सपने टूटे आपके, न घर के न घाट के। देखिए लूट घर हर रात साढ़े नौ बजे। फिक्र आपकी।